I have lived as a warrior. I have died as a god.
Hey guys, I S A F यानी कि InterestingStoriesAndFacts में स्वागत है आपका। Facts wherever you see. मैं हूं आपका होस्ट और नरेटर गुरनूर तूर और आप देखने जा रहे हैं Wildstorm की God of War story explained.
Part five.
इस पार्ट में हम देखेंगे कि Kratos ने कैसे किया बारबेरियन प्रिंस एलरिक का सामना, कैसे Kratos ने विशाल और खतरनाक रॉक्स से अपनी जान बचाई, आखिर कैसे Kratos mortal से immortal में तब्दील हुआ और क्या Kratos lysandra को दिए वचन को पूरा कर पाएगा। Everything in this video and don't forget to watch the previous part of it to know more about the storyline of God of War. अन्य रोमांचक comic book strories को देखने के लिए हमारे साथ बने रहें and let's get started today's video. तो स्टोरी की शुरुआत होती है युद्ध के एक सीन से, जहां पर Kratos और एलरिक के सिपाही एक दूसरे के साथ लड़ रहे होते हैं। यहां पर स्टोरी हमें बताती है कि Kratos के देवता एरेस को खत्म करने और खुद युद्ध के देवता बनने से पहले वह देवताओं के बीच एक भव्य प्रतियोगिता में छह योद्धाओं में से एक था और यह प्रतियोगिता थी ऑस्लीपियस के एम्ब्रोसिया को हासिल करने की। इन हफ्तों के क्रूर युद्ध के बाद केवल दो योद्धा ही जीवित रहे। हेडिस का योद्धा एलरिक the barbarian Prince, जो कि अपने मर रहे पिता के लिए एम्ब्रोसिया को खोज रहा था, वहीं पर दूसरी ओर एरेस का योद्धा Kratos अपनी बच्ची कैलियोपी की जिंदगी को बचाने के लिए उसी एम्ब्रोसिया को हासिल करना चाहता था। इस खूनी प्रतियोगिता के परिणाम एक दिन फैबल्ड ओलिम्पस के हॉल्स में गूंजेंगे और वे इमोर्टल्स को उन तरीकों से प्रभावित करेंगे जिनकी वे कल्पना भी नहीं कर सकते थे। फिर युद्ध में लड़ रहा एलरिक Kratos को कहता है कि Kratos, मैं धैर्यपूर्वक तुम्हारा इंतजार कर रहा था जब तुम इन सभी रास्तों से गुजर रहे थे। मैंने ये भी देखा कि कैसे तुमने ट्री ऑफ लाइफ से हीलिंग एम्ब्रोसिया को हासिल किया और अब मैं तुम्हारी दृढ़ता की सराहना करता हूं। तुमने तुम्हारा काम अच्छी तरह से किया है, लेकिन उस काम ने तुम्हें बुरी तरह से थका दिया है और अब तुम मेरे सामने कमजोर और घिसे हुए खड़े हो और मरने के लिए तैयार हो। एम्ब्रोसिया सिर्फ मेरा होगा।
Kratos एलरिक की बात को नकारते हुए कहता है कि तुम झूठ बोल रहे हो, मौत की कगार पे होने पर भी मेरे स्पार्टन्स तुम्हारे योद्धाओं के मुकाबले कहीं अधिक शक्तिशाली हैं। एलरिक कहता है कि देखो, हमारे सिपाही एक दूसरे को मार रहे हैं, हम दोनों के पक्ष एक जैसे ही हैं। जिस पे Kratos कहता है कि सिपाही मरते ही हैं और इसीलिए वह जन्म लेते हैं। मगर अपने घोड़े की ओर जाते हुए एलरिक Kratos को कहता है कि Kratos, मैं तुम्हारे साथ जरूर युद्ध करता, मगर मेरे पिता की जिंदगी हर पल खत्म होती जा रही है और इसीलिए मेरे पास लड़ने का समय नहीं है। ये कहते हुए वह घोड़े पर से एक थैले को उठा लेता है और उसमें से वह हर्मिस के योद्धा दनाउस के कटे हुए सर को बाहर निकालता है। वह Kratos को कहता है कि दनाउस के कटे हुए सर को देखो, मरने के बाद भी उसके पास कुछ काम है करने को। Kratos ये देखने के बाद एलरिक को कहता है कि तुम मेरे पास आओ और फिर हम देखेंगे कि तुम्हारा सर कटने के बाद कोई काम करेगा या नहीं। एलरिक कहता है कि तुम मूर्ख हो Kratos, दनाउस जंगली जानवरों को कमांड कर सकता था और वह सब शक्तियां अब मेरे पास हैं। ऐसा कहते हुए एलरिक विशाल रॉक्स को कमांड देता है कि वह Kratos को खत्म कर दे। रॉक्स Kratos पर हमला कर देते हैं। एलरिक रॉक्स को कहता है कि उसके मांस को फाड़ डालो, उसकी अंतड़ियों को कच्चा चबा जाओ और उसके खून की बदबू के अलावा कुछ भी नहीं बचना चाहिए। फिर एलरिक लाचार बैठे Kratos को कहता है कि कुछ लोग होते हैं जो युद्ध को बल से लड़ते हैं और वहीं पर कुछ अन्य लोग भी होते हैं जो युद्ध को प्लानिंग के साथ लड़ते हैं। और अब मैं तुम्हें बधाई देता हूं कि तुमने एम्ब्रोसिया को हासिल किया, लेकिन फिर भी तुम्हारी सफलता के बावजूद वह मैं ही हूं जो अब जीत का दावा करता हूं। और ऐसा कहते हुए एलरिक एक रॉक को अपने पास आने का इशारा करता है। रॉक के ऊपर सवार होते हुए वह फिर से Kratos को कहता है कि मेरा एक अच्छा विरोधी होने के अलावा मैं आशा करता हूं कि तुम रॉक्स के लिए एक बेहतर भोजन भी साबित होगे। ऐसा कहते हुए एलरिक रॉक पर सवार हो अपने घर की ओर चल देता है और नीचे रॉक्स Kratos पर हमला कर रहे होते हैं। लेकिन जैसे ही Kratos का जीवन अस्त व्यस्त होने लगा, तभी उसे अपनी नवजन्मी बच्ची कैलियोपी, जो कि प्लेग से पीड़ित थी, वह दिखाई दी। कैलियोपी Kratos को कहती है कि मुझे बचाओ पिताजी, मुझे बचाओ।
और इस सभी ने kratos को यह याद दिलाया कि उसने ये खतरनाक यात्रा क्यों की थी। अपनी बच्ची को देखते ही kratos में एक बार फिर से बल आ जाता है और वह रॉक को गले से पकड़ लेता है। वह कहता है कि भले ही मुझे अपनी अंतिम सांस क्यों न लेनी पड़े, तब भी मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा कैलियोपी। और ऐसा कहते हुए वह रॉक को मार डालता है। मगर kratos इस बात से अनजान था कि देवलोक में भी कोई उस पर नजर रखे हुए था। देवता हेडीज kratos को एक बार फिर से जिंदा देख हैरान हो जाता है। हेडीज खुद से ही कहता है कि kratos के पास जरूर ही प्रोमीथियस से अधिक जीवन हो सकता है, मगर मैं उसे मेरे योद्धा को रोकने नहीं दूंगा। और इस दाव को जीतने का मेरे पास एक और भी तरीका है। इससे एरेस का चैंपियन जरूर मर जाएगा, और वह भी जो उसके प्रिय है। ऐसा कहते हुए हेडीज kratos और उसके साथियों पर हमला कर देता है। कितने ही हाथ धरती से बाहर निकल आते हैं और kratos और अन्य स्पार्टन्स पर हमला कर देते हैं। सिपाही एक दूसरे से कहते हैं कि देवताओं ने भी बारबेरियन का साथ दिया है, मगर kratos उन हाथों से लड़ते हुए कहता है कि नहीं, कोई भी चीज मुझे रोक नहीं पाएगी, स्वयं देवता भी नहीं। सिपाही कहते हैं कि ये बाहें हमें नर्क में ले जाना चाहती हैं, कैप्टन हमें रीग्रुप होना पड़ेगा। kratos कहता है कि डटे रहो, ये डीमन स्पार्टन्स के आगे नहीं टिक पाएंगे। और तभी दूर जा रहा एलरिक जोर से चिल्लाता है कि तुम नहीं मरोगे पिताजी। और ऐसा कहते हुए वह kratos का ध्यान अपनी ओर केंद्रित कर लेता है। kratos उसे दूर जाता देख कैलियोपी के बारे में सोचता है। वह अपने सिपाहियों को कहता है कि एम्ब्रोसिया हमसे दूर जा रहा है, मुझे उसके पीछे जाना होगा। सिपाही kratos को कहते हैं कि अगर तुम चले जाओगे तो तुम हमें मरने के लिए छोड़ जाओगे, जिसपे kratos कहता है कि मैं स्पार्टन योद्धाओं को लड़ने के लिए छोड़कर जा रहा हूं, और अगर तुम सब मर भी गए तो ये एक अच्छी मौत होगी। और ऐसा कहते हुए kratos भी रॉक पर सवार हो एलरिक के पीछे चल देता है। जाते जाते kratos सिपाहियों को कहता है कि मैंने कभी भी नहीं कहा था कि तुम लोग मेरे साथ आओ। kratos वहां से चला जाता है और हेडीज के डीमन सभी स्पार्टन योद्धाओं को मार डालते हैं। kratos एलरिक तक पहुंच जाता है और उसे कहता है कि मुझे मेरा एम्ब्रोसिया वापस करो और मैं वादा करता हूं कि तुम्हारी मौत जल्दी और पीड़ा रहित होगी। जिसपे एलरिक kratos को कहता है कि मैं तुम्हें इस बात का वादा नहीं करूंगा, क्योंकि जब तुम्हारी जिंदगी तुम्हारे नाजुक शरीर से निकल रही होगी तब तुम धरती पर रेंग रहे होगे और मैं उस समय हंस रहा हूंगा। और तुम ये भी जान लो कि जब तुम मर जाओगे तब तुम्हारी प्लेग से पीड़ित बच्ची भी मर जाएगी।
और मेरे पिता, हमारे राजा, हमारी आर्मीज को लीड करेंगे और तुम्हारे कीमती स्पार्टा को जीतेंगे और नष्ट कर देंगे। हम विजयी होंगे। इस सभी के बाद Kratos और एलरिक में युद्ध शुरू हो जाता है। वार करते हुए Kratos की तलवार गलती से एम्ब्रोसिया की थैली पर लगती है, जिससे कि थैली फट जाती है और एम्ब्रोसिया Kratos के शरीर पर गिर जाता है। Kratos एलरिक को कहता है कि तुम मूर्ख हो, तुम्हारी वजह से सारा एम्ब्रोसिया बर्बाद हो गया। इस पर एलरिक Kratos पर वार करते हुए कहता है कि मगर तुम अब भी मरोगे। फिर एलरिक Kratos को कहता है कि सब खत्म हो चुका है, तुम मर चुके हो। मगर Kratos पर उस वार का कोई भी असर नहीं होता और उसका घाव अपने आप भर जाता है। एम्ब्रोसिया की शक्ति सबके सामने आ जाती है और Kratos अमर हो जाता है। ठीक होने के बाद Kratos एलरिक को कहता है कि अब मैं बचे हुए एम्ब्रोसिया को भी हासिल करूंगा और वह एलरिक को लेकर रॉक पर से हवा में कूद जाता है। एलरिक Kratos से परेशान होते हुए पूछता है कि आखिर तुम अब कैसे मरोगे। इतने में ही वह दोनों धरती पर गिर पड़ते हैं। इसके बाद एलरिक Kratos को मारने के लिए उसका गला दबाने लग जाता है और Kratos फिर से एक बार वर्तमान में लौट आता है। जैसे ही Kratos अपने अतीत के विचारों से वापस वर्तमान में आता है, उसके लिए यह स्पष्ट हो जाता है कि चाहे एक देवता के रूप में या एक नश्वर मानव के रूप में, एम्ब्रोसिया की तलाश हमेशा ही एक खतरनाक उपक्रम था। और फिर हम देखते हैं उसी दृश्य को जहां पर Kratos उस दानव के मुंह पर लटक रहा था और वह दानव उसे कहता है कि मैं तुम्हारे ही आने का इंतजार कर रहा था Kratos. Kratos उस दानव से पूछता है कि आखिर तुम हो क्या। वह दानव Kratos को बताता है कि मेरे भाई और मैं इस दुनिया के जन्म से पहले जन्मे थे। हमें यूरेनस, जिसने कि पूरे ब्रह्मांड को रचा, और गाया जो कि इस सृष्टि की मां है, ने जन्म दिया था। हम हैं खेओस जायंट्स, पचास सर और सौ हाथों वाले। हमारे पिता हमारी क्रूरता से घृणा करने लगे और उन्होंने हमें टार्टरस में भेज दिया, मगर फिर भी हमने ऑस्क्लेपियस के वृक्ष तक पहुंचने का रास्ता खोज लिया, जिससे कि हमें नई जिंदगी मिलनी थी। हम अपने इनाम को हासिल करने वाले थे, जायंट्स के रूप में एक बार फिर से उठने वाले थे और इस दुनिया को अपना बनाने ही वाले थे। मगर कई सालों पहले तुम आए, उस एम्ब्रोसिया को हमसे छीन ले गए जिसकी हमें जरूरत थी। हमारे एक सौ हाथों को जलाकर राख कर गए और हमारी पहुंच से दूर चले गए। लेकिन अब तुम एक बार फिर से यहां पर आ गए हो मानव।
और अब मेरे भाइयों ब्रायएरियस और कोटस के नाम पर मैं एक बार फिर से तैयार हूं उस चीज को हासिल करने के लिए जो हमारी होनी चाहिए। ऐसा कहते हुए वह विशालकाय खेओस जायंट उठ खड़ा होता है और Kratos पर हमला कर देता है। और यहीं पर कॉमिक के इस पार्ट का अंत हो जाता है। क्या Kratos उस खेओस जायंट से खुद को बचा पाएगा या फिर खेओस जायंट उसे मार डालेगा? ये सब हम देखेंगे god of war के अगले पार्ट में। And that's all for today. Thank you for watching. Keep supporting, keep watching I S A F. Stay blessed.